छत्तीसगढ़ चेंबर ऑफ कॉमर्स ने 18 दिसंबर को चुनाव करने की तैयारी कर ली है। इसे लेकर इस बार दो नहीं बल्कि तीन पैनल बन चुके हैं। इस साल तीन पैनलों के बीच चुनाव होगा, जिसमें भाजपा, कांग्रेस और जनता कांग्रेस जे पार्टी की टीम चुनाव के मैदान में उतरकर चेंबर का चुनाव लड़ेगी। तीनों पार्टियाँ इस साल चेंबर चुनाव में अपने अपने प्रत्याशी घोषित करने वाली हैं। कांग्रेस और जनता कांग्रेस जे पार्टी ने अपने प्रत्याशियों के नाम फाइनल कर दिए हैं। वहीं भाजपा से कल शाम तक नाम तय करने वाले हैं। छत्तीसगढ़ चेंबर ऑफ कॉमर्स चुनाव की घड़ी नजदीक आ चुकी है। व्यापारी एकता पैनल से अभी तक योगेश अग्रवाल का नाम पहले नंबर में है। वहीं चेंबर बचाओ संघर्ष समिति से अध्यक्ष कन्हैया अग्रवाल का भी नाम तय माना जा रहा है। इसी प्रकार छत्तीसगढ़ व्यापारी पैनल ने भी अपने अध्यक्ष अमर गिदवानी को तय कर लिया है। 16 तारीख को व्यापारी एकता पैनल के करने वाले हैं और इन तीनों पैनलों के बीच चुनाव का घमासान युद्ध होगा। हमेशा व्यापारी एकता पैनल जीतते आ रहा है, लेकिन अब इस साल तीन पैनलों के बीच चुनाव होगा। सभी ने अपनी अपनी पार्टियों को जिताने के लिए प्रचार प्रसार भी शुरू कर दिया है और रोजाना अलग अलग स्थानों में बैठक लेकर चुनाव की रणनीति बना रहे हैं। छत्तीसगढ़ व्यापारी एकता पैनल के प्रत्याशी योगेश अग्रवाल का कहना है कि मैं हमेशा व्यापारी हित में ही काम करता हूं। मैं लंबे समय से चेंबर ऑफ कॉमर्स का सदस्य और व्यापारी एकता पैनल में काम कर रहा हूं। साथ ही पैनल से अध्यक्ष पद के लिए भी दावेदारी की है।
चेंबर ऑफ कॉमर्स में व्यापारी एकता पैनल में मैंने अपने आप को अध्यक्ष पद का प्रत्याशी बनाने के लिए एप्लीकेशन दिया है और मेरे से पंच कमेटी ने बातचीत भी की है और मेरे को पूरी उम्मीद है कि मेरी बातचीत के आधार पर, मेरे कार्यों के आधार पर मुझे एकता पैनल अपना प्रत्याशी बनाएगा।
वहीं चेंबर बचाओ संघर्ष समिति के संयोजक कन्हैया अग्रवाल का कहना है कि सरकार ने व्यापारियों को जिस प्रकार जीएसटी लगाकर रुलाया है, इसे लेकर लगाम लगाने के लिए चेंबर बचाओ संघर्ष समिति चुनाव लड़ रही है। व्यापारियों के चुनाव को कुछ नेताओं ने राजनीतिक अखाड़ा बना दिया है। इससे पूरा व्यापार ठप होता जा रहा है। सरकार के मुताबिक व्यापारी काम कर रहे हैं, इन मुद्दों को लेकर चुनाव की रणनीति बनाई जा रही है। चेंबर चुनाव के संबंध में विधायक श्रीचंद सुंदरानी ने भी ग्लिप से चर्चा की।
और ये मेरे ख्याल से अब दो तीन दिन का है समय, दो तीन चार दिनों में घोषणा हो जाएगी। निश्चित रूप से योगेश अग्रवाल का नाम चल रहा है, अमर पारवानी का नाम चल रहा है और जैन जितेंद्र बरलोटा का नाम चल रहा है, गंभीरता से नाम चल रहे हैं। ग्यारह लोगों ने आवेदन किया है चेंबर की पंच कमेटी के सामने, लेकिन ये प्रमुख नाम यही है। अपोजिट में एक मेरी जो जानकारी में वो यूएन अग्रवाल का पैनल है, लेकिन अभी और कितने पैनल उतरेंगे, कौन खड़ा होगा, इसके बारे में मुझे कोई जानकारी इसलिए नहीं है कि मैं था ही नहीं, एक सप्ताह तक बाहर था।
अध्यक्ष को फाइनल कब तक हो रही है?
दो तीन दिन में हो जाएगा, व्यापारी एकता पैनल का प्रत्याशी घोषित होगा।
चेंबर चुनाव में इस वर्ष घमासान होने वाला है, ये बात तो प्रत्याशियों से साफ तौर पर समझ आ रही है, लेकिन अब देखना होगा कि चेंबर की गद्दी में कौन बैठता है।
For more information, log on to www.glibs.in.